बोल्ट ने दिया 440 वोल्ट का झटका, बर्गर ने भी किया हाजमा खराब और मुंबई को मिली हार की हैट्रिक। दूसरी तरफ़ राजस्थान ने लगा दी जीत की हैट्रिक। स्वागत है आपका ESPN cricket for time out Hindi में और इस मैच पर बात करने के लिए मौजूद हैं Varun Aaron. Welcome Varun.
Thank you
Varun, इस मैच के प्रेडिक्शन जब हम कर रहे थे प्रीव्यू में, उस वक्त आपने ये ज़रूर कहा था कि मुंबई के लिए मुश्किल होगा राजस्थान को हराना, लेकिन इस अंदाज में हारेंगे आपने सोचा था 125 सिर्फ़ बना पाएँगे?
नहीं, देखिए ये तय करना डिफिकल्ट है कि एक टीम कितनी मार्जिन से हारेगी, पर ये तो श्योर था मैं क्योंकि राजस्थान की टीम अभी सेटल्ड है और कोई भी सेटल्ड टीम को हराना एक अनसेटल्ड टीम को हमेशा मुश्किल रहेगी क्योंकि अभी भी मुंबई को उनका कॉम्बिनेशन सेट नहीं हुआ है। सबसे पहला पहला चीज होता है कोई भी कंपटीशन में कि आपका कॉम्बिनेशन सेट हो। उतार चढ़ाव तो होता ही है cricket में, पर जब तक एक टीम का कॉम्बिनेशन सेट नहीं होता है तब तक एक टीम कभी भी ये नहीं कह सकती है मैच से पहले कि ये मैच मैं जीतने वाला हूँ।
हम्म और आज जो हुआ ऐसा लगा कि फोर्थ ओवर के अंदर ही 3.3 ओवर में 20 रन चार विकेट, बोल्ट और बर्गर ने मुंबई को मैच से बाहर कर दिया।
एब्सोल्युटली बहुत ही हाई क्लास बॉलिंग किया बोल्ट ने स्पेशली, मतलब एक न्यू बॉल मास्टर क्लास था वो। बोल्ट अब से नहीं काफी साल से ऐसी प्रदर्शन करते हुए आ रहे हैं और एक्चुअली व्यूअर्स को ये समझना पड़ेगा कि वो लेंथ डालना इजी नहीं होता है टी ट्वेंटी cricket में, क्योंकि अगर वो लेंथ में वो लेंथ से अगर बॉल स्विंग नहीं होता है तब छक्का या चौका तय है वो वो लेंथ से। पर बोल्ट के पास वो करेज है, वो स्किल है कि वो लेंथ डाल के वो विकेट चटकाते हैं।
और एक तरफ़ बोल्ट, दूसरी तरफ़ बर्गर, अभी आप उन झटकों से उभरे ही थे, थोड़े से पंड्या और तिलक के बीच में पार्टनरशिप हुई थी, फिर आ जाते हैं yuzvendrachahal, चार ओवर ग्यारह रन तीन विकेट टी ट्वेंटी में वरुण, ऐसा लगा कि उन्होंने बाँध सा दिया मुंबई को।
देखिए ये यूजी चहल का पुराना कहानी है, ऐसा कुछ ऐसा कुछ शॉकिंग नहीं लग रहा मेरे को यूजी चहल ऐसा कुछ कर दिए, क्योंकि यूजी चहल इतना साल से परफॉर्म कर रहे हैं रॉयल चैलेंजर्स के लिए, आरसीबी के लिए, अभी अभी Rajasthan Royals के लिए, एंड आई मीन वो वर्ल्ड कप टीम में कैसे नहीं रहते वो मेरे लिए शॉकिंग है, क्योंकि यूजी चहल जैसे मैच विनर आपको टीम में रखना ही पड़ेगा। और अभी जैसे मैं कह रहा था कि एक जो टीम का कॉम्बिनेशन होता है, राजस्थान का कॉम्बिनेशन फिट है। अगर आप न्यू बॉल सी ऑफ करते उसके बाद आता है अश्विन और और यूजी चहल, तो आ, कभी भी आप कभी ये रिलैक्स नहीं कर सकते इनके साथ जब जब खेल रहे, specially bowling wise, batting wise तो हम लोग सब जानते हैं कि एक बैटिंग पावर हाउस है वो लोग।
हम्म अब बॉलिंग के तो हमने बात की, चाहे वो फास्ट बॉलर हो, चहल की आपने बात की, अगर चेजिंग की तरफ़ आप देखें तो शुरुआत में ऐसा लगा कि शायद क्या ये टीम डगमगा रही है जब जल्दी जल्दी तीन चार विकेट गिर गए, लेकिन riyanparag जो फॉर्म उन्होंने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में दिखाया, जो फॉर्म उन्होंने रेड बॉल cricket रणजी में दिखाया, उसका लग रहा है ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं यहाँ पर वो जिस अंदाज में 43 रन पहले मैच में, 84 नॉट आउट और आज 54 नॉट आउट।
देखिए riyanparag बैटिंग तो वैसे ही कर रहे हैं जैसे लास्ट ईयर करते थे, पर अभी क्या है, मुझे लग रहा है कि उनका माइंडसेट में चेंज आया काफी। वो मैच्योर हुए हैं, अपने आप में सेल्फ बिलीफ बढ़ गया है, वो काफी फोकस्ड लग रहे हैं और, और कॉन्फिडेंट है, क्योंकि जैसे आप कहा कि डोमेस्टिक सीजन उनका शानदार रहा है और वही फॉर्म और वही माइंडसेट को अभी आईपीएल में लेकर आ रहे हैं और टीम भी riyanparag के ऊपर कॉन्फिडेंस दिखा रही है ऊपर बैटिंग करा के, तो it's all really working well. और जो जो हमेशा से RR के पास जो मिडिल ऑर्डर में एक कम, कमी थी, वो riyanparag उसको ऑलमोस्ट प्लास्टर कर दिए वो कमी को।
हम्म, बिल्कुल, और जिस अंदाज में वो शॉट आजकल खेलते हैं, वो आज जो एक स्कूप लगाया वो भी बड़ा शानदार था वरुण। लेकिन अगर हम थोड़ा सा मुंबई की तरफ चले, गलती कहाँ पर हुई, कैसे हुई, तो क्या आप ये मानेंगे कि वो पैनिक बटन पहले ओवर के बाद ही दब गया जब आपने तुरंत दो विकेट गिरती और इंपैक्ट के तौर पर ब्रेविस को बुलाया, जबकि Hardik Pandya, आपने पहले भी कहा था कि वो ऊपर आ सकते हैं, आज भी चाहते पंड्या तो शायद नंबर 4 पे आते, 5 पर आ सकते थे।
देखिए Hardik Pandya और तिलक वर्मा दोनों बहुत ही ऊँचे कद के बैट्समैन हैं। वो ऐसा सिचुएशन था नहीं कि Hardik Pandya या तिलक वर्मा सिचुएशन को संभाल नहीं सकते थे। It was a situation which both players could have easily handled. मुझे नहीं लगता था कि उस, उस टाइम ब्रेविस को एज ए इम्पैक्ट सब लाना चाहिए था, क्योंकि जनरली क्या होता है कि वो एक पैनिक समझ जाता है टीम में कि अरे अभी हम लोग का इम्पैक्ट सब चले गया, क्योंकि the first few overs are not going for us. ऐसा होता है वानखेड़े में जब बॉल स्विंग करता है कि शुरू में एक दो विकेट जाती है, पर it's important to trust your, your first 11 players, और, और अगर लास्ट में रन्स कम है तो इम्पैक्ट सब घुसाइए और given the freedom to go big and go hard.
हम्म, और सिर्फ, अ, अ, बैटिंग में ही नहीं, अगर आप बॉलिंग में भी देखो वरुण, तो अक्स-, हम लोग बात कर रहे थे कि पहला ओवर करते हैं पंड्या, दूसरा ओवर पंड्या करते हैं। आज जो सिचुएशन थी वानखेड़े पर, फास्ट बॉलर को बाउंस मिल रहा था, मूव कर रही थी, आज वो खुद को बॉलिंग पर लाए ही नहीं। तो ये क्या वो थोड़ी सी कप्तानी जो बाहर में सब कुछ चल रहा है वो उनको थोड़ा सा असर पैदा कर रही है उनके कैप्टनसी पे?
देखिए मुझे नहीं लगता कि Hardik Pandya को बॉलिंग नहीं करना था, ऐसे, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो जिस माइंडसेट के खिलाड़ी है, अगर सिचुएशन डिफिकल्ट रहता है तो ही wants to lead from the front. पर कभी कभार ऐसा होता है cricket में कि एक दो निगल रहता है, मे बी हार्दिक को आज निगल था कि वो बॉलिंग ही नहीं किया होगा।
हो सकता है, हो सकता है, लेकिन कुछ जो चीजें चल रही है, मैं एक बतौर क्रिकेटर आपसे पूछना चाहूँगा, जो हम देख रहे हैं लगातार Hardik Pandya को लेकर फैंस का एक रवैया, हूटिंग का, आज संजय मांजरेकर को बीच में आना पड़ा, उन्होंने कहा कि, अ, बिहेव थोड़ा सा, अ, क्राउड को किया। एक क्रिकेटर के नाते क्या ये इम्पैक्ट करता है आपको जब इस तरीके की चीजें चलती रहती हैं वहाँ पर?
देखिए जो हो रहा है वो बहुत गलत हो रहा है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो एक ब्रिलियंट कैच वो ट्राई किए थे, भले कैच छूट गया, बहुत लोग वो कैच तक पहुँच भी नहीं पाते। उस वो कैच छूटने के बाद क्राउड उसको बू कर रही थी। तो specially as a cricketer you don't want your home fans to boo you पर uh, जितना मैं हार्दिक को जानता हूँ uh, ये सब हार्दिक को स्ट्रॉन्ग कर रहा है। हार्दिक इस इससे बिल्कुल डगमगाएँगे नहीं। और अगर अगर इफ़ इट्स एनीथिंग ये हार्दिक को और कॉन्फिडेंस देगा और और फाइट देगा to come back harder and better
मज़बूत करेगा। और मुंबई इंडियंस को जाना भी जाता है भाई कि वो वापसी करते हैं। याद होगा 2015 पाँच में से पहले चार मुकाबले हारने के बाद भी ये टीम चैंपियन बनी थी वरुण। आज अगर पॉजिटिव की बात हम करें तो चलते चलते आकाश मधवाल एक बड़ा पॉजिटिव नज़र आए। और मैं तो वो आपसे ये भी पूछूँगा कि क्या उनको पहले दो मैच में भी खिलाना चाहिए था?
नहीं देखिए अभी एवरीथिंग सीम्स मतलब वेरी क्लियर इन हाइंडसाइट मतलब अगर आप कोई चीज़ को बाद में एनालाइज करते हैं हमेशा वो बहुत क्लियर नज़र आती है। तो ये हम लोग बोल नहीं सकते कि उनको पहले खिलाना चाहिए था या बाद में खिलाना चाहिए था। अभी भी काफ़ी अर्ली डोज है टूर्नामेंट में उसको चांस दिया गया है and he proved his worth तो अभी क्या है कि एटलीस्ट मुंबई इंडियंस को मालूम हो गया कि चलो ठीक है, हम लोग का एक फास्ट बॉलर बुमराह के साथ परफॉर्म कर रहा है और ये हम लोग को आगे जाते हुए गेम्स में काम आएगा। मधवाल बहुत बढ़िया बॉलिंग किया लास्ट ईयर भी बहुत अच्छा बॉलिंग किया था और मुझे लगता है कि मधवाल को परसिस्ट करना चाहिए और जितना भी जल्दी मुंबई इंडियंस को स्टेबिलिटी जब आएगा उन लोग के लिए सही रहेगा।
हम्म बहुत जल्द, क्योंकि तीन मैच हो चुके हैं, अभी तक खाता खुला नहीं है। अगला मुकाबला मुंबई को इसी मैदान पर खेलना है दिल्ली के खिलाफ। उम्मीद रहेगी कि जीत का खाता जल्द से जल्द खोले। बहुत बहुत शुक्रिया वरुण जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत के लिए। आप भी अपनी कमेंट्स, अपने राय आप हमें दे सकते हैं और फॉलो कीजिए ESPN cricinfo हिंदी को भी। फ़िलहाल इजाज़त दीजिए, आप देख रहे थे ESPN cricinfo time out Hindi.